नमस्कार दोस्तो दिल्ली के खिलाब मुंबई की धमा के दार जीत के बाद बदल गया IPL 2023 का पूरा पॉइंट स्टेबल जीत के बाद मुंबई इंडियन्स को पॉइंट स्टेबल में हुआ बहुत बड़ा फायदा और वहीं RCB और दिल्ली को लगा बहुत ही बड़ा जटका तो दोस्तो क्या है पूरा पॉइंट स्टेबल बताएंगे आपको इस वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आप लोग मुंबई इंडियन्स के फैन हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा दोस्तो टोस जितकर पहले मुंबई की टीम ने बॉलिंग करने का फैसला किया और पहले बैटिंग करते हुए दिल्ली की टीम ने 20 ओबर में 172 रन बना लिये और वहीं लक्ष का पीछा करने उतरी मुंबई इंडियन्स ने इस मैच को आसानी से जीत लिया तो फिर चलिए अब नजर डालते हैं IPL 2023 के पूरे पॉइंट स्टेबल पर वहीं दोस्तो पॉइंट स्टेबल में नमबर वन पे लखनो की टीम है जो अपने चार में से तीन मुकाबले जीत कर छे अंकर जीत कर चुकी है और उसके बाद नमबर दो पे राजस्थान की टीम है जो अपने त तीन में से दो मुकाबले जीत कर 4 अंकर जित कर चुकी है और उसके बाद नमबर 5 पे चन्राई की टीम है जो अपने तीन में से एक मुकाबला जीत कर 2 दो अंक करजित कर चुकी है और उसके बाद नमबर 8 पे RCB की टीम आ चुकी है जो अपने तीन में से एक मुकाबला जीत कर दो अंक कर चुकी है और वहीं दोस्तों नमबर 9 पे हैदराबाद की टीम है जिसके सिर्फ दो अंक है और वहीं दोस्तों नमबर 10 पे दिल्ली की टीम ह जिसके जीरो अंक हैं तो दोस्तो इसी तरह IPL के सबी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर केजेगा